Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक, कैसे आप लोग? तो आज आपके लिए फिर से संडे का धमाका वाला टेस्ट लाया हूं। और जैसे कि आपको पता है कि संडे का हर आपका मिसलेनियस टेस्ट आता है, इसके अलावा और मैं आपको संडे मतलब सप्ताह में दो या तीन दिन आपका मिसलेनियस टेस्ट रखूँगा, ठीक है। और इस इस वीडियो में आपको मैं 50 ऑब्जेक्टिव सवाल बताने वाला हूं, जिसमें से आपको साइंस का सवाल, सोशल का सवाल, मैथ का, हिंदी, इंग्लिश ग्रामर देखने को मिलेगा। तो टोटल यहाँ पे 50 सवाल है। 50 सवाल में आपको जो स्टूडेंट कंटिन्यू यहाँ पे पढ़ रहे हैं, सबसे बड़ी बात है कि माशाल्लाह आप लोग इंटरनेट के सहारे से, यूट्यूब के सहारे से पढ़ पा रहे हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिसको ये भी नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो आप तो खुशनसीब है, आप लोग बहुत खुशनसीब है कि इसके माध्यम से पढ़ रहे हो। तो आपको ना पचास में पचास क्वेश्चन में क्वेश्चन बोले तो आपको टोटल 90 परसेंट सही करना है, ठीक है। 90 परसेंट सही करना है, यानी कि 90 परसेंट कितना होगा आप हिसाब लगा लीजिए, 25 क्वेश्चन हो जाएगा 50 परसेंट। इस तरह से आप आगे बढ़ते जाओगे, ठीक है। तो याद रखेंगे, आ, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। नीचे कमेंट बॉक्स पूरा खाली है, अपना आंसर जवाब जरूर दीजिएगा, ठीक है। या तो लास्ट में मुझे बता सकते हैं पचास में कितना सही हुआ। तो आइए स्टार्ट करते हैं फटाफट। सवाल बहुत ईजी है। सबसे पहले आपका मैथ का सवाल यहाँ पे है जी कि बिंदु तीन चार और माइनस तीन आठ को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक बहुत बार बना चुके हैं। जो बंदा अभी तक इसको नहीं समझ पा रहे हैं तो आप तो समझ लो भाई, है ना, आप तो एग्जाम में यहाँ पे करीब है, आप तो ये सब सवाल गलती नहीं होता है। X one plus x two by two और y one plus y two by two, ये हमारा एक्स वन है, ये वाई वन है, ये हमारा एक्स टू है, ये वाई टू है, ठीक है। तो जोड़ लीजिए, तीन माइनस तीन हो जाएगा, ये प्लस है ना तो प्लस माइनस माइनस बाई दो, और यहाँ पे चार प्लस आठ बाई टू, तो कितना हो गया जीरो बाई टू हो गया, और आठ चार बारह ट्वेल्व बाई टू हो गया, ये कितना गया सिक्स, जीरो आ जाएगा, ये इसको भाग करेंगे तो ये कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। तो जीरो सिक्स आपको दिख रहा ऑप्शन हमारा डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा डी राइट हो गया। अगला सवाल देखें, अगला सवाल है किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखा जो खींच सकते हैं एक बाह्य बिंदु से, वो केवल केवल दो स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं, जो कि ऑप्शन इनमें से दिया हुआ नहीं है तो इनमें से कोई नहीं। और ये जो दोनों स्पर्श रेखाएं होंगी, ये जो दोनों स्पर्श रेखाएं, ये कि ये ए बी मान लिया मैंने, है ना, ये मैं यहाँ पे पी मान लिया, यहाँ पे केंद्रीय होगा, ठीक है, ओ। तो ये जो ए पी रेखा और बी पी रेखा आपस में दोनों क्या होगी, बराबर होगी, ये भी बात आप याद रखें। और यहाँ पे बनता है 90 डिग्री का कोण, चूंकि स्पर्श रेखा त्रिज्या पर लंब होते, ये भी आप याद रखें। और अगर इस इससे मैं एक रेखा खींच दूं तो यहाँ जो कोण P है ये दो भाग में डिवाइड हो जाता है, ठीक है, ये कोण दो भाग में डिवाइड हो जाता है। तो इस तरह से आपको बहुत सारा क्वेश्चन देखने को मिलता है। अगला सवाल देखें, जो घटना कभी नहीं घट सकती उसकी प्रायिकता होती है, जो घटना कभी घट ही नहीं सकती उसकी क्या प्रायिकता हो सकती है। तो बोलेंगे सर जो घटना कभी घट ही नहीं सकती तो उसको हम बोलेंगे जीरो, है ना। जीरो प्रायिकता क्या होती है, जीरो प्रायिकता। जैसे कि मैं आपको क्या बोलूँ, जैसे सिक्का ले लो या तो फिर हेड पासा ले लो, है ना, पासा में one two three four five six आ जाए। अब बोले कि इसमें इसके क्या प्रायिकता है कि सात से ज़्यादा है या छः से ज़्यादा है, तो छः से ज़्यादा तो कुछ आ ही नहीं सकता है, जब भी आएगा छः या छः से कम आएगा, तो इन, ये मतलब असंभव घटना है ये, ठीक है। दो चर में दो एक घातीय समीकरणों के ग्राफ यदि समांतर श्रेणी रेखाएं हो तो हल, हलों की संख्या क्या होगा, है ना, हलों की संख्या क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए जब बोला ग्राफीय, यहाँ पे एक घातीय जहाँ पे द्विघातीय होना चाहिए, ठीक है, द्विघातीय यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। तो ग्राफ जो बनेगा बोला कि समांतर, ग्राफ कैसा हो, समांतर मतलब इस तरह से, तो समांतर होगा तो कहीं कट नहीं रहा, है ना, कहीं कट नहीं रहा है, कहीं टच नहीं हो रहा, तो जब कहीं कट नहीं रहा, कहीं टच नहीं रहा, तो इसका कोई हल नहीं, इसका कोई हल नहीं। लेकिन बोलता कि अगर इसका ग्राफ जो है प्रतिच्छेदी होता तो केवल एक हल होता, क्योंकि एक जगह पॉइंट पे कट रहा। लेकिन अगर बोलता कि इसका ग्राफ अगर संपाती है, एक ही लाइन पर दूसरा लाइन है, एक ही लाइन पर दूसरा लाइन है, मतलब अनेक बिंदु को टच करते जा रहा, तो ये इसका होगा अनंत हल, ठीक है। आप जानते हैं इसका फार्मूला, फंडा जानते हैं, इसका जो प्रॉपर्टीज है वो आपको पता है। नीचे है किसी वृत्त की त्रिज्या तिगुनी कर देंगे, तीन गुनी कर दी जाए तो नए एवं पुराने वृत्त की परिधियों का अनुपात क्या होगा। तो पहले तो वृत्त की त्रिज्या तो आर होगा ही होगा, है ना, पहले तो वृत्त मान लेते हैं तो त्रिज्या तो आर रहेगी रहेगी। बोलता नए और पुराने, तो जब इसको नए तीन गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री आर हो जाएगा, है ना, तीन गुना करेंगे तो थ्री आर हो जाएगा। तो नए और पुराने वृत्त की परिधियों का अनुपात, अनुपात कैसा निकालना है, पहले नए का फिर पुराने का। तो टू वृत्त बड़ा हो, नया हो या पुराना हो, फॉर्मूला तो वही रहेगा टू पाई आर, लेकिन नया के लिए टू पाई आर के यहाँ पे क्या करना पड़ेगा हमको, थ्री आर लिखना पड़ेगा जी, ठीक है। अब पुराना तो वही है, घिसी पिटी बात है, पाई पाई कट गया और दो दो कट गया, आर आर कट गया, थ्री अनुपात वन। क्यों लिखे ऐसा थ्री अनुपात वन, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन तो खैर यहाँ पे ठीक दिया हुआ, थ्री अनुपात वन दिया हुआ है, तीन अनुपात एक दिया हुआ है, या तो कभी कभी ऑप्शन एक अनुपात तीन देता है, तो बहुत सारे बच्चे उल्टा निकालते हैं, ऐसे निकाल, पहले इसको लिख देते हैं फिर इसको लिखते हैं, तो फिर उल्टा आंसर एक और तीन आता है तो उसका गलत होता है। तो आपको यहाँ देखना है पहले क्या बोल रहा है, नए फिर पुराने। अगर बोलता है पहले पुराने और नए तो हमारा आंसर वन तीन होता है, ठीक है, याद रखना। अगला सवाल देखो, ये सवाल देखो इम्तिहान में आया था और मेरे ख्याल से मैं जब आंसर की बना रहा था तो इस सवाल में मैं मिस्टेक कर दिया था। वृत्तार्ध मतलब अर्धवृत्त का कोण कितने अंश का होता है, वहाँ पे ऑप्शन जो था आपका 180 डिग्री भी था और मैं इसी को बताते थे, जो कि ये गलत होगा। अर्धवृत्त पर बना कोण 90 डिग्री होता है, ठीक है। अर्धवृत्त पर बना कोण जो होता है वो 90 डिग्री, ये मतलब किस तरह से, जैसे कि ये देखिए एक मिनट, वृत्त तो मेरा अर्धवृत्त सही बन जाए पहले, हाँ चलो बन गया। मतलब अर्धवृत्त पर यहाँ से कहीं से भी अगर कोण बनाएंगे तो ये जो कोण बनेगा वो 90 डिग्री बनेगा। कहीं से भी ले लीजिए, यहाँ से भी बनेगा तो ये भी क्या बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। जैसे मर्जी वैसे आप बना सकते हैं। यहाँ पे भी 90 डिग्री बनेगा, यहाँ से ऐसे जाएंगे, यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे 90 डिग्री बनेगा, तो याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल, ये देखो बोल रहा तीन गुना माध्यक बराबर बहुलक गुना, अब ये फॉर्मूला है, ठीक है, ये फॉर्मूला है आ, कि जैसे कि अगर आपको माध्यक भी दे, दे, दिया रहे, है ना, कोई भी जैसे बोलता है ना माध्यक निकालो दो तीन चार पाँच पाँच, बोले अब इसमें तीन भी रहे, अब बोले इसका माध्य बहुलक निकालिए, तो बहुलक कैसे निकालिएगा। अब यहाँ पे देख रहे हैं पाँच भी डबल है और तीन भी डबल है, तो बोले किसको बहुलक बोलिएगा, तीन पाँच को, तो लेकिन आंसर तो ऐसे नहीं दिया रहेगा, तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, तीन गुना माध्यक बराबर बहुलक गुना टू गुना माध्य, ये आपको यूज करना पड़ेगा, यानी कि सी यहाँ पे फिल करेंगे टू इंटू माध्य, और इसके हिसाब से आप निकाल लीजिएगा। तो पहले आपको इसको माध्यक निकालना पड़ेगा, इस सवाल को पहले आपको माध्यक निकालना पड़ेगा, ठीक है, फिर उसके बाद माध्य भी निकालना पड़ेगा, और इस फॉर्मूला पर अरेंज करेंगे तो आपका बहुलक ज्ञात हो जाएगा। समझ में आ रहा है मेरी बात को, मेरी बात आप समझ रहे हैं ना कि अगर सवाल ऐसे दिया रहे दो तीन चार पाँच पाँच तीन ऐसे दिया रहे और ऑप्शन में नहीं रहे तीन पाँच ऐसे नहीं रहे, खाली दे दे पॉइंट में रहे, कुछ भी हो सकता है, तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है। इसमें हमको माध्यक चाहिए तो इससे आप माध्यक निकालिएगा, माध्य भी चाहिए टू इंटू माध्य तो माध्य भी निकालिएगा, उसके बाद इस फॉर्मूला पे सेट कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, अगला सवाल देखो, बोलता क्या दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएँ वन और टू अनुपात में है, ठीक है, दो समरूप त्रिभुज की भुजाएँ वन टू अनुपात में है, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो मैं हजार बार बता चुका आपको, जब आपको क्षेत्रफल का बोलेगा तो स्क्वायर चढ़ा दीजिएगा। कैसे स्क्वायर चढ़ता है, जैसे कि देखो दो समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात बोल रहा, त्रिभुज जब समरूप होता है तो क्षेत्रफलों का अनुपात उनके भुजाओं के वर्गों के अनुपात के समान होता है। तो क्षेत्रफल का मान लीजिए कि क्षेत्रफल हमारा ए वन का, मान लीजिए कोई एक क्षेत्रफल ए वन होगा, ए वन का ए वन ए टू का अनुपात है, ठीक है, क्षेत्रफल हो गया, इनके भुजाओं तो वन और टू ही तो है, स्क्वायर वर्गों के बराबर होता है, तो वन बाई फोर आ जाएगा, है ना, आंसर क्या हो गया, ये हो गया। चलिए देखिए यहाँ पे सवाल क्या बोल रहा है कि कॉस पाई बाई थ्री का वैल्यू क्या होता है। तो अब देखो यहाँ पे पाई का वैल्यू यहाँ पे क्या करेंगे, पाई का वैल्यू यहाँ पे 180, यहाँ पे रेडियन के हिसाब से इसको रखा जाता है, 60 डिग्री हो गया। तो कॉस सिक्सटी का वैल्यू तो आप जानते हैं, कॉस सिक्सटी का वैल्यू वन बाई टू होता है ना, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ए हो गया, इसका बिल्कुल सही आंसर हो गया। क्लियर है, बहुत ईजी सा सवाल है यहाँ पे। ये बोलता है देखो कि ये जो दिया हुआ है ये कौन सी संख्या है, तो देख रहे हैं यहाँ पे एक तो होता है कि one point one point one two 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 one ऐसे आता है टू वन, तो ये जब ऐसे रहता ना तो इसको हम परिमेय संख्या बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं one two one one two one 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 two one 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 two, देख रहे हैं ये वन वन बढ़ते जा रहा, तो इसको बोलेंगे आप परिमेय संख्या। क्या बोलेंगे, ये आप परिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब ऐसे रहता ना two point one two one two one two one two, तो ये परिमेय संख्या इसको गिन सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल देखो, अब देखो साइंस का सवाल शुरू हो गया कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है। ये आपका इम्तिहान में भी आया था सवाल कि विद्युत फ्यूज, और मैं जो भी सवाल बता रहा हूँ ना सारा सारा इम्तिहान में आया हुआ सवाल है, तो आपको इसी को प्रैक्टिस करना है ना। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है, तो वो ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है, ठीक है। अगला सवाल, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है। कुंडली का प्रतिरोध, प्रतिरोध बोले तो एक तो जानते हैं ओम का फॉर्मूला V बराबर I R होता है ना, तो प्रतिरोध बोले तो आर, प्रतिरोध में आर ही तो है, यहाँ पे रेसिस्टेंस है ना, आर को ही तो प्रतिरोध बोलते हैं, तो वी बटा आई देख लेते हैं, इस ऑप्शन में है जी, वी बटा आई आपको ऑप्शन दिख रहा है, आंसर हमारा सी इसका बिल्कुल हो गया राइट। डायनेमो से किस, डायनेमो से किस प्रकार की धारा होता है? डायनेमो जिसको आप जनरेटर बोलते हैं ना, इससे आपका कौन धारा प्राप्त होता है? डीसी धारा, डिस्ट धारा, यानी कि डायरेक्ट करंट है ना, डायरेक्ट करंट प्राप्त होता है। ओके, और ये डायनेमो क्या करते हैं, हम हाथ से स्टार्ट करते हैं ना, डायनेमो जनरेटर जो होता है हाथ से स्टार्ट करते हैं, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में ट्रांसफर करता है कौन? डायनेमो। और जस्ट इसका उल्टा होता है मोटर, एकदम ध्यान से इसको रखना, ध्यान, मोटर होता है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, क्योंकि मोटर को जब चालू करते हैं तो वो उसमें जो मशीन लगा वो घूमने लगता है, तो यांत्रिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा, बहुत हाईलाइटेड सवाल है, सो इसको आप याद रखेंगे। ओके, अगला सवाल देखें, निम्न में कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है, है ना? बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं, लकड़ी, गोबर, नाभिकीय ऊर्जा, कोयला। तो आप जितना देख रहे हैं लकड़ी भी बायोगैस में आता है, गोबर भी आता है और कोयला भी आता है। नाभिकीय ऊर्जा बायोगैस में नहीं आता है, तो ये हमारा आंसर सी इसका बिल्कुल सही हो गया। ओके, अगला सवाल है, कृत्रिम वृक्क किन अपशिष्ट उत्पादों को रुधिर से अपोहन द्वारा पृथक करता है? कृत्रिम वृक्क जो होता है तो अब विशिष्ट उत्पादों, किन विशिष्ट उत्पादों को रुधिर से अपोहन द्वारा पृथक करता है? खून में नाइट्रोजन नाम का एक पदार्थ होता है जिसको अपोहन विधि से बाहर निकालता है, जिससे नाइट्रोजन से यूरिया हो गया, या यूरिक अम्ल निर्माण हो जाता है। ठीक है, तो आंसर हमारा ए हो जाएगा। हाइड्रा में किस प्रकार, किस विधि से जनन होता है? बहुत बार मैं पढ़ा चुका हूँ, हाइड्रा में प्रजनन जो होता है वो किस विधि से होता है? तो हाइड्रा में मुकुलन विधि से होता है ना, हाइड्रा में मुकुलन विधि से जन्म होता है। चलिए, और एक दो सवाल मैं छोड़ दूंगा ताकि आप लोग नीचे मुझे कमेंट करके बताएंगे, ताकि लगे कि आप लोग भी जाग के हैं, है ना। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो ये तो बहुत ईजी सवाल आ गया, सिनेप्स कहते हैं। ठीक है, चलिए ये देखो, अब इसका ना, इसका मैं चलो पहले देख लो, समायवी कौन है, इनमें से कौन समायवी है? अब देखो मैं बताता हूँ, आपको आंसर नीचे कमेंट करना। समायवी कहते हैं कि फॉर्मूला ना, संरचना सूत्र जो है, सूत्र एक ही है लेकिन उसका अनुसूत्र जिसको संरचना सूत्र बोलते हैं वो अलग होगा। सूत्र एक ही होगा लेकिन संरचना सूत्र अलग होगा। अब सूत्र एक ही कैसे पहचानेंगे? कार्बन की संख्या सेम होना चाहिए, कार्बन की संख्या सेम होना चाहिए, हाइड्रोजन की संख्या सेम होनी चाहिए, ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन की भी संख्या सेम होनी चाहिए। अब इसमें आप मिला लीजिए किसमें कार्बन की संख्या सेम है, किसमें ऑक्सीजन की संख्या सेम है, किसमें हाइड्रोजन की संख्या सेम है। हाँ, अनु संरचना सूत्र अलग अलग बना हुआ है, तो आप उसका आंसर टिक करेंगे। ठीक है, तो आप लोग मुझे कमेंट करेंगे इसका आंसर, और जिसका सही रहेगा उसको मैं हाईलाइटेड कर दूंगा। ठीक है, और वहाँ पर मैं आपको बोल दूंगा, ठीक है ये सवाल सही है। ओके, चलो, किन उत्प्रेरकों के उपयोग कर वनस्पति तेल तेलों का हाइड्रोजनीकरण करते हैं? हाइड्रोजनीकरण जो क्या आता है, किन उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं? तो उसमें हम करते हैं निकेल का उपयोग करते हैं। किसका करते हैं? निकेल का उपयोग करते हैं जी। आंसर हमारा ये हो गया। तो नेक्स्ट सवाल देखें जी, आ, कैसे सवाल आ गया यहाँ पे आ रहा परमाणु है समूह, अच्छा ये समूह जो आवर्त सारणी है ना, समूह बोल रहा, आ, ये भी सवाल गड़बड़ है, गड़बड़ हो गया। समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु साइज क्या परिवर्तन करता है, यानी कि जो आप आवर्त सारणी देखते हो ना, तो एक होता है बाएँ से दाएँ जाते हैं तो त्रिज्या क्या होती है, बढ़ती है। ये बोल रहा है कि ऊपर से नीचे जाएँगे, सॉरी बाएँ से दाएँ जाने पर त्रिज्या घटती है, बाएँ से दाएँ जाने पर त्रिज्या छोटी होती जाती है। और ये बोल रहा है कि ऊपर से नीचे जाएँगे तो त्रिज्या क्या होगी, तो ऊपर से जब नीचे जाइएगा ना तो त्रिज्या इस तरह से देखो बढ़ते जाता है, ठीक है, यानी कि आंसर हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है कि आबंध बनाने में इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति होती है, ये विद्युत क्या होता है? आबंध समझ रहे हैं ना, जो बंधन बनता है, जो बॉन्ड बनते हैं, तो इलेक्ट्रॉन जो त्यागता है, अब जो इलेक्ट्रॉन कौन त्यागेगा, जो विद्युत धनात्मक होता है, है ना। इलेक्ट्रॉन वही त्यागेगा जो धनात्मक होता है, जो पॉजिटिव होता है वही त्यागता है, ठीक है। जैसे कि आपको त्यागने का, जैसे जैसे कि आप सोडियम ही देख लीजिए ना, सबसे बेहतर है तो आ, तो हाइड्रोजन दो आठ एक होता है, तो एक को क्या करेगा, त्यागेगा, तो यानी कि यहाँ पे एक पॉजिटिव बन जाएगा, क्योंकि त्याग रहा है ये, ओके। और लेगा ग्रहण करेगा तो नेगेटिव बनेगा, तो धनात्मक हो गया ये। हीलियम परमाणु के बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये तो खैर बहुत ही हल्का सवाल आ गया। हीलियम और हीलियम हाइड्रोजन के बाद हीलियम का ही नंबर आता है, तो दो ही तो है जिसको वर्ग 18 में रखा गया। और ऑप्शन यहाँ पे देखो उल्टा हो गया, ये ऑप्शन देखो उल्टा हो गया ना, पता नहीं कुछ कारण से उल्टा हो गया। तो फिलहाल आंसर हमारा बी हो जाएगा, बी में दो लिखा हुआ है, ओके चलो ठीक है। नेक्स्ट है कि एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबी तार खींची जा सकती है। वाह, बिल्कुल सही बात बोला जाए कि अगर एक ग्राम सोना ले लिया जाए तो उसके दो किलोमीटर, ओ my God, दो किलोमीटर लंबी तारें खींची जा सकती है। तो ये जो धातु में जो गुण पाया जाता है, इस गुण को क्या बोलते हैं, तन्यता। क्या बोलते हैं, तन्यता बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, तन्यता बोलते हैं। आधात वर्धन तो जानते हैं, इसको पीट पीट कर पत्थर जैसा बनाया जा सकता है। कठोरता जो कठोर होता है, है ना। और एक जैसे कि है आपका सोडियम, पोटेशियम, सोडियम नहीं है आपका, हाँ सोडियम है, पोटेशियम है और लिथियम है। ये आ, ये क्या इसको पीट चाकू से काटा जा सकता है, ओके। तो याद रखें सोडियम, पोटेशियम और लिथियम एक धातु, तीन धातु है जिसको हम चाकू से काट सकते हैं, ये एक्सेप्शन में आता है, ठीक है। और इसके अलावा और भी है, जैसे कि एक धातु कठोर होता है, लेकिन एक होता है क्या, आ, वो पारा होता है जो द्रव्य अवस्था में पाया जाता है, तो इसको भी याद रखेंगे, ओके। अगला सवाल है, लीजिए जो मैं सवाल बोल रहा था वो सवाल आ ही गया यहाँ पे। कौन सी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? बहुत अच्छा सवाल है। कौन सी धातु है जो द्रव्य, द्रव्य हमेशा ठोस में के आसपास ज़्यादा करके द्रव्य जो है ना ठोस के रूप में रहता है, लेकिन कौन सा द्रव्य है जो दर, कौन सा धातु है जो द्रव्य अवस्था में पाया जाता है? वो है मरकरी, जिसको हम लोग पारा कहते हैं, है ना, मरकरी, है ना, क्या बोलते हैं इसको? पारा बोलते हैं। इसका अयस्क का नाम आपको पता होना चाहिए कि सीनेबार, सीनेबार जो है इसका अयस्क है। और एक आता है कौन सा अधातु आता है, कौन सा, कौन सी अधातु आता है जिसको द्रव, जो द्रव्य अवस्था में पाया जाता है, तो वो होता है ब्रोमीन। क्या होता है? ब्रोमीन, जो हाइड्रोजन समूह में है, ठीक है, हाइड्रोजन, जो हाइड्रोजन ग्रुप में रहता है, ठीक है, वर्ग सत्रह में, ठीक, ये बात याद रखें। तो ये हमारा हो गया ब्रोमीन अधातु हो गया, अब पारा क्या हो गया, पारा जो है वो धातु हो गया, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं लोहा का हेमेटाइट, सिडेराइट वगैरह, चांदी सबसे अच्छा सुचालक यहाँ पे धातु है। सिलिकॉन का उपयोग सौर ऊर्जा वगैरह ग्रहण करने के लिए किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है तो किस धातु को किरोसिन तेल में डुबा कर रखा जाता है? बहुत अच्छे, अच्छा यहाँ पे सवाल है कि किस धातु किरोसिन तेल, जिसको मिट्टी का तेल कहते हैं ना जी, किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं, वो है सोडियम। सोडियम को किरोसिन तेल के डुबा में रख, डुबा कर रखा जाता है। क्यों? सोडियम को अगर किरोसिन तेल में डुबा कर नहीं रखते तो सोडियम इतना अभिक्रियाशील, क्योंकि सोडियम का परमाणु संख्या कितना, दो आठ एक, लास्ट में एक, तो एक तो त्यागने में इसको टाइम लगेगा, भन से नहीं तुरंत त्याग देगा। किसी के पास एक रुपया रहेगा तुरंत लो लो लो, जिसके पास लेना, क्योंकि इसको आठ पूरा करना है भाई, तो तुरंत दे देगा, इसलिए बहुत अभिक्रियाशील होता है। अगर इसको हवा में खुला छोड़ देंगे तो पता ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा और आग लगा देगा, ठीक है। तो सोडियम को किरोसिन तेल में डुबा कर रखा है। और एक धातु आपका लाल फा, पीला फास्फोरस, सॉरी पीला फास्फोरस, पीला फास्फोरस, जिसको पानी में डुबा कर रखा जाता है, पानी में। लाल फास्फोरस तो हम लोग जानते हैं, लाल फास्फोरस तो यूज करते हैं माचिस के तिल्ली में जाता है, वो फास्फोरस ही रहता है लाल वाला। ओके, अगला सवाल देखो, अब साइंस का सवाल खत्म, सोशल सवाल। ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन देशों के बीच हुई थी? तो 25 तक हो गया था, 24। ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन देशों के बीच हुई थी? रूस और जर्मनी के बीच हुई थी ना, रूस और जर्मनी के बीच हुई थी ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि। ओके, नेक्स्ट सवाल है, मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? उन्नीस सौ चवालीस में जो 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच एक समझौता हुआ था, वो किस नाम से जाना था? तो इसमें तो ऑप्शन ही नहीं दिया, ऑप्शन हमारा डी हनोई समझौता होता ना, हनोई समझौता हुआ था। मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच हनोई समझौता हुआ था, ठीक है। अगला सवाल, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में किया गया था? पूर्ण स्वराज की मांग जो है सबसे पहले कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया था? वो लाहौर अधिवेशन में किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में, है ना, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। ओके, और एक आप देख रहे हैं 1924, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे बेलगांव अधिवेशन, ये कर्नाटक के एक गांव है, ठीक है, कर्नाटक के एक गांव है, उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव में अधिवेशन हुआ था। इसमें गांधी जी सबसे मतलब पहली बार जो है राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बने थे, ठीक है। कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था बेलगांव अधिवेशन में, तो सिर्फ इतना मतलब जितना भी अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, सिर्फ एक ही अधिवेशन में गांधी जी वहाँ पे इसका अध्यक्ष बने थे। कर्नाटक का एक गांव है बेलगांव। ओके, अगला सवाल देखो, वल्लभ भाई पटेल सरदार की उपाधि किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी। कौन सा किसान? ये चारों चारों जो किसान आंदोलन है। सवाल आपको ये भी दे सकता है कि इनमें से कौन किसान आंदोलन नहीं है, तो आप याद कर लीजिए बरदोली भी किसान आंदोलन है, अहमदाबाद भी किसान आंदोलन है, खेड़ा भी, चंपारण भी। तो सरदार की जो उपाधि मिली थी वो बरदोली में। चंपारण तो जानते हैं 1917 में नील की खेती के लिए महात्मा गांधी जी वहाँ पे चंपारण सत्याग्रह शुरू किए थे 1917 में, है ना। तो तीन कठिया रूल वहाँ पे अपनाया जा रहा था अंग्रेजों के द्वारा। खेड़ा आंदोलन जो किसानों के लिए किया गया था, जिसमें मिल मजदूर वगैरह 1918 में, और बाकी सब आंदोलन भी आपका रहा, कामयाब सब आंदोलन रहा महात्मा गांधी का। भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट कब पारित हुआ? बहुत अच्छा सवाल है। भारत के लिए सबसे पहला फैक्ट्री एक्ट 1881 में, है ना, 1881 में पारित हुआ था। अगला सवाल है जी, पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण किया गया था? तो पूंजीपति वर्ग है जिसके पास पूंजी रहता था, वो मध्यम वर्ग को कुछ समझेगा क्या? मध्यम वर्ग को श्रमिक, श्रमिक मतलब लेबर, मजदूर, कृषक तो जानो बेचारा किसान लोग तो और वही हाल है, जो मजदूर का है वही किसान का हाल है ना, तो ऐसे ही होता था। तो मध्य सबको, इसको भी परेशान किया था, इसको भी शोषण किया था, इसको भी शोषण किया था, यानी कि आंसर हमारा डी, सभी का शोषण किया था। आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी थी, है ना? आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति थी औद्योगिक क्रांति। कौन सी क्रांति? औद्योगिक क्रांति यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और आपको ये भी सवाल आता है कि औद्योगिक क्रांति सबसे पहले कहाँ हुई थी? तो इंग्लैंड में। कहाँ हुई थी? औद्योगिक क्रांति सबसे पहले इंग्लैंड में हुई थी। क्लियर है? अगला है, भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और एनसीईआरटी का सवाल है, और जाहिर है जो भी मैं सवाल यहाँ पे इधर आऊँ सारा सारा एनसीईआरटी का ही है भाई। तो बोला कि भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई थी? तो मतलब 1990 के दशक में हुई थी, ठीक है, 1990 के दशक में। सवाल कभी आपके ऐसे भी आ सकता है, 90 के दशक में, 70 के दशक में, 80 के दशक में, ऐसे ही बोल सकता है। तो याद रखेंगे 1990 के दशक में हुई थी भूमंडलीकरण की शुरुआत। नेक्स्ट सवाल है, व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण सबसे पहले कब किया गया? व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी सवाल आपको मिला था उन्नीस सौ उनहत्तर में व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण सबसे पहले किया गया था। 14 बैंक जिसमें था, है ना, जिसमें 14 बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो इन 14 बैंकों में आरबीआई शामिल नहीं है। आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था वो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, ये बात याद है। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में। बाकी 14 बैंक जो व्यावसायिक बैंक था उनका जो राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। 6 बैंक को फिर और हुआ था 1980 में, फिर 6 बैंक का और हुआ था। फिलहाल अभी वर्तमान में देश में जो क्या बोलते हैं, राष्ट्रीयकृत जो बैंकों की संख्या वो उन्नीस आपके किताब के हिसाब से वो उन्नीस ही देता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। विश्व के में सबसे पहले कागजी मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो जो मुद्रण है कागजी मुद्रण, बात वही आ रहा, ठीक है। तो कागजी मुद्रण की शुरुआत सबसे पहले विश्व में चीन में हुई थी, चाइना में जिसको बोलते हैं। क्लियर है। अगला है, मेढक के प्रजनन प्रक्रिया को बाधित करने वाला रसायन कौन सा है? बहुत बार सवाल पढ़े और ये सवाल शायद आपका एग्जाम में भी आते रहता है बार बार, ठीक है। इसको एंड्रिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंड्रिन। ये, ये क्या है? रसायन का नाम है। अगर आपको सवाल बोल दिया जाए कि कौन सा रसायन है जो मेढक के प्रजनन को बाधित करता है, तो याद रखें एंड्रिन भी क्या है, एक रसायन है। अगला सवाल, बिहार में अति जल दोहन से भूमिगत जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? ये भी सवाल आप पढ़े होंगे कि बिहार में अति जल दोहन से भूमिगत जल में, है ना, भूमिगत जल जो जमीन के अंदर जल है, किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ेगा? तो फ्लोराइड का, सॉरी आर्सेनिक का। क्या होगा? आर्सेनिक का होगा, फ्लोराइड नहीं आर्सेनिक का हो जाएगा, ठीक है। आंसर हमारा सी होगा। संविधान की धारा 21 का संबंध किससे है, है ना? तो संविधान का धारा 21 का संबंध है आपका है अन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से। अन्य नहीं वन्य होगा, सॉरी वन्य होगा, वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से। तो अड़तीस का आंसर क्या हो गया? ए इसका सही हो जाएगा। ओके, अगला सवाल देखें, बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन फैला हुआ है? तो ये भी एनसीईआरटी का सवाल है कि बिहार में कितने प्रतिशत जो है भौगोलिक क्षेत्र में वन फैला हुआ, तो वो है सिर्फ सिर्फ सात परसेंट। कहीं पे सेवन पॉइंट टू देता है तो सात परसेंट ये रखे ऑप्शन के हिसाब से, है ना। अगला सवाल है, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर, पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं अधिक केंद्र। भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर, पृथ्वी के ऊपर जो है जहाँ पे भूकंप केंद्र बन जाता है उसको बोलते हैं अधिक केंद्र। क्या बोलते हैं? अधिक केंद्र बोलेंगे। तो चालीस सवाल क्लियर हो गया। अब कुछ सवाल आपका है हिंदी ग्रामर और इंग्लिश ग्रामर। जो जानने की इच्छा रखता है उसे क्या कहते हैं? बहुत इजी सवाल है। जिसको जानना है, है ना, जिसको जो जानने की इच्छा रखते हैं उसको बोलते हैं क्या? जिज्ञासु बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? जिज्ञासु बोलते हैं। यानी कि आंसर हमारा ये हो जाएगा। अद्वितीय किसको बोलते हैं? तो अद्वितीय बोलते हैं जिसके जैसा कोई नहीं हो, बोलते हैं ना मैं अनोखा हूँ, मतलब मेरे जैसा कोई नहीं, अद्वितीय हूँ, ठीक है। गगनचुंबी इमारत मतलब ऊंची ऊंची इमारत को गगनचुंबी इमारत बोलते हैं। और आपका यहाँ पे है कि निशाचर है, तो निशाचर का मतलब होता है रात में विचरण करने वाला, है ना, मतलब घूमने वाला, रात में निकलने वाला, इसको बोलते हैं रात में विचरण करने वाला, रात में निकलने वाला, ये आपका है निशाचर, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल यहाँ पे है, नीचे दिए शब्द में कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द है जो शुद्ध लिखा हुआ है? देख रहे हैं आप क्या है, कैसे कैसे लिखा हुआ है, है ना। शुद्ध कौन सा शब्द वो आपको बताना है यहाँ पे है। चलिए तो देख रहे हैं बीमार, तो फिलहाल तो इसका आंसर हमारा डी हो जाएगा, है ना। अब देखिए बीमार शुद्ध कैसे लिखते हैं, ये देखिए ऐसे लिखते हैं बीमार, है ना। पत्नी ऐसे लिखते हैं क्या, ऐसे लिखते हैं, हर सही करते हैं। अनुसरण नहीं, अनुसरण बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अनुसरण नहीं अनुसरण। मेरी बोलने, मैं जो बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दे। यह है अनुसरण और यह है अनुसरण, ठीक है ना। ये शाह है, ये सा है, अनुसरण अनुसरण, कुछ डिफरेंट पता चल रहा ना, अनुसरण अनुसरण, तो याद रखिएगा। ओके, अगला सवाल है, प्रतिदिन कौन सा समास है? प्रतिदिन जो है वो कौन सा समास है? तो प्रतिदिन एक तो पहले तो ये आंसर हमारा डी हो जाएगा, अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास पहचाने का तरीका है कि शुरू में जो ना, शुरू में जो है उपसर्ग लगा रहेगा, शुरू में उपसर्ग जुड़ा है, प्रति एकाएक कैसे बोलते हैं, अति प्रति, इस तरह से शुरू में लगा रहेगा, तो याद रखिएगा अव्ययीभाव समास। अगला सवाल है, स्त्रीलिंग कौन है? जब भी स्त्रीलिंग पुल्लिंग आपको बनाने के लिए आ जाए तो आपके माइंड में एक शब्द वाक्य आना चाहिए। वाक्य जब आपके माइंड में आता है तो आप इसको बना पाएंगे। आप सबसे पहले इतिहास से बनाइए, तो भारत बोलते हैं ना, भारत का इतिहास पुराना है, भारत की इतिहास पुरानी नहीं बोलते, भारत का इतिहास, तो ये तो स्त्रीलिंग नहीं, ये तो पुल्लिंग हो गया। धर्म, हमारा धर्म महान है बोलते हैं ना, हमारा धर्म, हमारी धर्म नहीं बोलते, हमारा धर्म महान है, गया काम से ये भी, क्योंकि ये पुल्लिंग है। देश क्या बोलते हैं, हमारा देश महान है बोलते हैं, हमारा देश हिंदुस्तान है, तो हमारा बोलते हैं, हमारे देश बोलते हैं नहीं बोलते ना, हमारा देश भारत है, तो हमारा बोलते हैं, हमारे तो नहीं बोलते, ये पुल्लिंग हो गया। तो हमारा क्या हो गया आंसर हमारा जो हो गया ये हो गया। संस्कृति, संस्कृत, भारत की संस्कृति, ये संस्कृत, ये, यहाँ की संस्कृत, या तो फिर बोल सकते संस्कृति शायद यहाँ पे संस्कृत तो क्या है यहाँ पे, तो ये, ये स्त्रीलिंग है, लेकिन यहाँ पे संस्कृति होना चाहिए मेरे ख्याल से, संस्कृति होना चाहिए था तो बेहतर। संस्कृति, भारत की संस्कृति, इसकी संस्कृति, तो आपकी है ना सभ्यता संस्कृति बोलते हैं ना, तो ये हमारे स्त्रीलिंग हो जाएगा। और संस्कृत भी स्त्रीलिंग है। आस्तीन का सांप होना, ये मुहावरे का अर्थ क्या है? आस्तीन का सांप मतलब समझ, आप, आप कपड़ा पहन के हो, आस्तीन है ना बाजू, तो बाजू में कोई सांप बैठा हुआ, मतलब क्या है आपके पास में है और आप ही के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है, उसको बोलते हैं कपटी मित्र। उसको मित्र तो बोलेंगे, कपटी मित्र, पड़ोसी नहीं बोलेंगे उसको, है ना, कपटी मित्र बोलेंगे, पड़ोसी मित्र नहीं होता, ठीक है, पड़ोसी तो आपसे दूर ही रहता है। कपटी मित्र मतलब आपका मित्र है जो आपके साथ खा रहा पी रहा, एक ही थाली में खा रहा पी रहा और वही थाली में छेद भी कर रहा है, उसको बोलते हैं कपटी मित्र। अब यहाँ पे इंग्लिश का कुछ सवाल आ गया, Rahul looked in the mirror. तो लाहो, राहुल जो है आईना में देखता है, किसको देखेगा? ये राहुल आईना में देखा, किसको देखा? अपने आप को देखा, हिमसेल्फ। क्या बोलते हैं? Himself. Rahul looked himself in the mirror. अगला सवाल है, क्या पटना गंगा नदी के किनारे बसा है? ये आपका ट्रांसलेट करना है। तो क्या जैसे ही क्या आ जाए ना, जैसे ही क्या आ जाए तो इज एम आर जो पहले लिखते हैं, समझ में आ रहा? जब भी सवाल में आ जाए क्या, क्या तुम गरीब हो तो आर यू पुअर, है ना, क्या तुम्हारे पास पैसा है, हैव यू मनी। तो जैसे ही क्या शुरू में आ जाए तो हैव जो एक्सिलरी वर्ब है, is am are was were have has had shall will, ये सब पहले लिखा था। तो पटना में तो है नहीं, पहले तो ऐसे ही चला गया, ऐसे चला गया। अब ये देखते हैं, Patna is Patna situated on the bank of in Ganga, बिल्कुल on the bank of Ganga होगा, in the bank of Ganga नहीं होगा, on the bank of Ganga होगा। तो फिलहाल आंसर हमारा सी सही हो जाएगा। देखो इनमें से कोई नहीं भी दिया होता, यहाँ पे ध्यान देना आपको। अगला सवाल है, फिर आपका सवाल आ गया नरेशन का, द एम्परर सेड, तो सब में तो है द एम्परर सेड, डैड भी सब में, सब में तो सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जब भी यहाँ पे सेड आता है, जब भी एक्टिव नरेशन में आ, क्या बोलता है, डायरेक्ट में, डायरेक्ट स्पीच में अगर सेड आता है तो सेड जब भी आ जाएगा तो जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में है उसका टेंस बदल जाता है, प्रेजेंट तो पास्ट बना देंगे, ठीक है ना। तो ये क्या है, इज है तो क्या बन जाएगा, वाज बन जाएगा। सबसे मोटा मोटी बात तो यही है, बाकी तो आप जाने, है ना। जैसे ही सेड आ जाएगा तो यहाँ पे प्रेजेंट को पास्ट बना देते हैं, ठीक है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस को पास्ट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट, ऐसे बनाते हैं। तो इज है तो वाज हो जाएगा। अब ये देखो इज के इज ही रहने दिया तो ये तो गया काम से, यहाँ पे इज को इज ही रहने दिया, गया काम से। अब यहाँ पे वाज वाज दो जगह, चलो इसको देखते हैं। फर्स्ट आई माई क्या है, फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार होता है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है, एम्परर मतलब राजा, तो राजा है ना, तो राजा के लिए ही यूज करेंगे यहाँ पे, माई थोड़ी यूज करेंगे। His, his wife was beautiful और वाज भी यहाँ पे होगा, तो आंसर क्या हमारा हो गया, बी सही हो गया। क्लियर है। तो इस तरह से आप नरेशन को पढ़ेंगे। नेक्स्ट सवाल है, उनचास सवाल है कि we should not punish him, ये आपको एक्टिव से पैसिव बनाना है। तो एक्टिव पैसिव बनाने में बहुत ईजी तरीका है, इसमें कोई टेंस नहीं चेंज करते हैं, जैसे टेंस है वैसे ही रहेगा। टेंस जैसे कि ज्यों के त्यों ही आपको मतलब टेंस चेंज करने का मतलब ये बोल रहा, ये नहीं है करना कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस है तो पास्ट नहीं बदल देना। जिस टेंस में प्रेजेंट तो प्रेजेंट में रहेगा, पास्ट तो पास्ट, पास्ट में रहेगा। सिर्फ कुछ रूल है यहाँ पे देखें, हिम है तो हिम के ऑब्जेक्ट को बनाते हैं सब्जेक्ट, तो ही आ गया। चलिए ही शुड नोट, क्योंकि नोट तो नोट रहेगा। अब देखो यहाँ पे नोट दिया नहीं, बी में तो नोट दिया नहीं, तो, तो गया कम से ही शुड नोट. उसके बाद यहाँ पे बी लगाते हैं, ठीक है, क्या लगाते हैं, बी लगाएंगे, इसमें बी नहीं लगा हुआ। He should not be punished by us, ठीक है ना, he should not be punished by us, हमारा क्या होगा आंसर, सी हो जाएगा।
चलो लास्ट सवाल देखते हैं, पेन्स आर योर्स। तो पेन्स क्या है, प्लूरल है, है ना, तो डैट बोलते हैं, तो डैट के बोलते हैं डैट पेन्स, डैट मतलब तो एक वह, है ना, वह पेन, तो एक चीज़ के बारे में पता चल रहा है, दिस के बारे में एक चीज़ के बारे में पता चल रहा है, लेकिन दीज मतलब क्या हुआ, ये सब, है ना, ये सब कलमें आपकी हैं, ये सब कलमें आपकी हैं, आंसर हमारा ए हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने आपको 30 मिनट में 50 इंपॉर्टेंट यहाँ पे धाका वाला धमाका वाला संडे टेस्ट में करा दिया हूँ। अब आप मुझे कमेंट करेंगे 50 में कितना सही बनाए, और मुझे ये भी बताएंगे जो मैं सवाल पूछा हूँ, सवाल कहाँ गया मैं देख लेता हूँ, वो सवाल का जवाब आप लोग, हालांकि सब कुछ तो मैं बता ही दिया हूँ, समायवी कहते किसको है मैं आपको बता दिया हूँ, सूत्र वही रहेगा लेकिन संरचना सूत्र अलग रहेगा। सूत्र वही रहने का मतलब कार्बन संख्या और हाइड्रोजन की संख्या देख लीजिए, और ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन की संख्या दोनों में सेम रहेगा, लेकिन ऑक्सीजन अलग रहेगा, ए उसका संरचना सूत्र जो है अलग रहेगा। अब मुझे कमेंट करेंगे, ठीक है। चलो, और जिसका पहले कमेंट आया उसका हम पिन कर देंगे, सबसे ऊ-, सबसे ऊपर उसका कमेंट कर देंगे, और आप लोग भी जिसको जो कमेंट करेंगे आंसर उसी से मिला लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल आप मुझे बताएंगे कि 50 में कितना सही किए, और आपको इसी तरह से कंटिन्यू वीडियो चाहिए, सिर्फ संडे तो नहीं चाहिए, और कंटिन्यू वीडियो चाहिए ना तो मुझे कमेंट कीजिए, तो कोशिश करूँगा मैं कंटिन्यू इसको लाने के लिए मिसलेनियस टेस्ट में, ताकि आप लोग का एनर्जी ना एकदम एकदम बरकरार रहे। ओके, वीडियो को अच्छी, अच्छी लगी वीडियो तो लाइक वाइक करते रहिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। Okay, bye, that's all, thank you everyone, have a nice day.